दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, देश में कोरोना को लेकर 30 जून तक रहेगी सख्ती, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सभी राज्य सरकार को दिया यह निर्देश। जी हां, देश में कोरोना की दूसरी लहर को लेकर इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सभी राज्यों को निर्देश दिया है कि वह 30 जून तक कोरोना की मौजूदा गाइडलाइन को जारी रखे। केंद्रीय गृह सचिव अजय कुमार भल्ला ने सभी राज्यों के मुख्य सचिवों को पत्र लिखकर कहा है कि 30 जून तक मौजूदा गाइडलाइन को लागू रखना होगा। केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने कहा कि पिछले कुछ दिनों में यह देखा गया है कि कोरोना वायरस कमी आई है, लेकिन फिलहाल हालात ऐसे नहीं है कि नरमी बरती जाए और ऐसे में सख्त निगरानी की आवश्यकता है। केंद्रीय गृह मंत्रालय की तरफ से 25 अप्रैल को जो गाइडलाइन जारी की गई थी उसे ही आगे 30 जून तक लागू रखने को कहा गया है। इसके अलावा पत्र में कहा गया है कि राज्यों को कंटेनमेंट जोन की सीमा तय करने का अधिकार होगा। राज्यों में चल रहे लॉकडाउन को बढ़ाने या घटाने या फिर उसमें कोई ढील दिए जाने के पूरे अधिकार भी राज्यों को ही दिए गए हैं। अब यह राज्यों को तय करना होगा कि वह अपने राज्य में चल रहे लॉकडाउन में कोई ढील देना चाहते हैं या नहीं। अगली बड़ी खबर, बाढ़ से प्रभावित होने वालों को मिलेंगे छह हजार रुपये, पोर्टल से लिंक कराए आधार नंबर। जी हां, पटना जिले में बाढ़ से प्रभावित होने वालों की संख्या करीब एक लाख अड़तालीस हजार छह सौ चौसठ है। राहत सामग्री के लिए सभी का आधार नंबर आपदा संपूर्ण पोर्टल से लिंक होना चाहिए। बाढ़ से बचाव राहत कार्य के लिए आवश्यक तैयारी इकतीस मई तक पूरी कर ले ताकि कोई परेशानी न हो। जिला अधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने अनुमंडल पदाधिकारी और सीओ के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस आशय का निर्देश दिया है। बता दें कि बाढ़ प्रभावित लोगों को सरकार की तरफ से छह हजार रुपये दिए जाने हैं। यह राहत उन्हीं को मिलेगी जो आपदा संपूर्ण पोर्टल पर अपना आधार नंबर लिंक करा लेंगे। अगली बड़ी खबर, कोरोना और यास तूफान के बाद बिहार में अब डेंगू का खतरा, जानकारी के साथ रखे ये सावधानी। जी हाँ, यास तूफान के कारण मौसम में अचानक बदलाव हुआ है। वहीं बारिश के कारण जिले में जल जनित रोगों की संभावना भी प्रबल हो गई है। बारिश के कारण तापमान में गिरावट तो हुई है, वहीं अभी का मौसम मच्छरों के अनुकूल भी हो गया है। इस वजह से मच्छर जनित बीमारियों की संभावना भी बढ़ गई है। बारिश के बाद मोहल्लों में जल जमाव के कारण डेंगू व मलेरिया होने की संभावना है। सदर अस्पताल के डॉक्टर ने कहा कि डेंगू को लेकर अब मौसम अनुकूल होता जा रहा है। तापमान गिरकर 30 डिग्री के पास पहुंच गया है। अभी के मौसम में न गर्मी ज्यादा है और न ही सर्दी। ऐसे मौसम में डेंगू व मलेरिया के मच्छर पनपते हैं। ऐसा मौसम डेंगू के लिए अनुकूल माना जाता है। डेंगू के बचाव के लिए डॉक्टर ने कहा कि रात में सोते समय मच्छरदानी का प्रयोग करें। डेंगू के मच्छर दिन में अधिक काटते हैं, इसीलिए दिन में विशेष तौर पर सतर्क रहें। घर में कूलर के पानी को बार बार बदलते रहे। साथ ही घर के आसपास कोई ऐसा सामान हो जिसमें पानी जमा हो जाता तो उसे तत्काल हटा दें।
अगली बड़ी खबर, अब एक फोन पर आपके घर पहुंच जाएगा जालो आम और लीची। सरकार शुरू करने जा रही है डोर टू डोर डिलीवरी। जी हाँ, अब एक फोन पर आपके घर पहुंच जाएगा जर्दालू आम और लीची। बागवानी करने वाले किसानों को मुनाफा और आम उपभोक्ताओं को घर बैठे फलों का स्वाद मिलने जा रहा है। लॉकडाउन में लोग शाही लीची और जर्दालू आम का स्वाद ले सके, इसके लिए कृषि विभाग दोनों फलों को डोर उपलब्ध कराने जा रहा है। उड़ान देहात और बिग बास्केट को जोड़ रहा है। अब इसके जरिए उपभोक्ताओं को ताजा एवं उच्च गुणवत्ता युक्त उत्पाद उनके घर पर ही उपलब्ध हो सकेंगे। बिहार राज्य औद्यानिक उत्पाद विकास योजना के अंतर्गत पंद्रह महत्वपूर्ण उद्यानिक फसलों को उत्पाद से लेकर बाजार तक की व्यवस्था की जा रहा है। इस योजना में 22 जिलों में 23 किसान उत्पादक कंपनियों का गठन किया गया है। अगली बड़ी खबर, लॉकडाउन में पुलिस की सख्ती से पटना हाईकोर्ट नाराज, रोक लगाने का आदेश 2 जून तक राज्य सरकार से मांगा जवाब। जी हां, लॉकडाउन में पुलिस की सख्ती पर पटना हाईकोर्ट नाराज है। बिहार में कोरोना महामारी से बचाव एवं नियंत्रण पर मॉनिटरिंग करते हुए पटना हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को सख्त लहजे में आदेश दिया है कि लॉकडाउन के दौरान आम लोगों पर पुलिस द्वारा की गई बर्बरता गैर कानूनी है, इस पर जल्द लगाम लगाई जाए। शिवानी कौशिक की लोकहित याचिका पर हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस संजय करोल और एस कुमार के खंडपीठ ने सुनवाई करते हुए यह आदेश दिया है। मामले की सुनवाई करते हुए हाईकोर्ट ने 2 जून तक राज्य सरकार से जवाब मांगा है। लॉकडाउन के दौरान पुलिस की बर्बरता की तस्वीर आने पर कोर्ट ने चिंता जाहिर की है। अगली बड़ी खबर, भारत को मिलने वाली है चार नई वैक्सीन, हर दिन एक करोड़ लोगों को टीकाकरण की तैयारी। जी हां, नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर विनोद के पाल ने देश में वैक्सीन उपलब्धता की जानकारी देते हुए कहा कि जल्द ही भारत में चार नए टीके आने वाले हैं। उन्होंने यह भी बताया कि केंद्र सरकार उत्पादन बढ़ाने के साथ हर दिन एक करोड़ लोगों के टीकाकरण की तैयारी कर रही है। राज्य की ओर से टीकों की कमी की शिकायत के बीच उन्होंने बताया कि राज्य सरकार कुल उत्पादन का 25 फीसदी हिस्सा खरीद रही है। साथ ही उन्होंने कहा कि राज्य हमारे वैक्सीन उत्पादन क्षमता को जानते हैं। जब उन्होंने कहा कि वे वैक्सीन खरीदने में लचीलापन चाहते हैं तो नया सिस्टम लाया गया। केंद्र सरकार देश में उत्पादित 50 फीसदी टीकों की खरीद करेगी, जिन्हें राज्यों को मुफ्त में दिया जाएगा और इनका इस्तेमाल 45 प्लस लोगों के लिए होगा। शेष 50 फीसदी राज्य सरकारें और प्राइवेट सेक्टर खरीदेंगे। अगली बड़ी खबर, कोरोना के बाद अब बिहार में बढ़ने लगा है ब्लैक फंगस का प्रकोप, एक सौ अठहत्तर मरीज भर्ती, अब तक नौ की मौत। जी हां, बिहार में कोरोना संक्रमण के बाद ब्लैक फंगस यानी कि म्यूकर माइकोसिस का प्रकोप तेजी से बढ़ने लगा है। महज नौ दिनों में इससे पीड़ितों की संख्या एक से बढ़कर तीन सौ अट्ठाईस तक जा पहुंचा है। राज्य का पहला मरीज पटना एम्स में सोमवार सत्रह मई को भर्ती हुआ था। औरंगाबाद का यह मरीज पूर्व में कोरोना संक्रमित था। दो दिन के इलाज के बाद उसकी मौत हो गई थी। बिहार में ब्लैक फंगस यानी म्यूकर माइकोसिस के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। राज्य में अब तक ब्लैक फंगस के करीब 415 मामले सामने आए हैं। सभी मरीजों की जांच की गई है। इनमें अधिकतर को दवा देकर घर पर ही रहकर इलाज कराने की सलाह दी गई है। राज्य के प्रमुख अस्पतालों में ब्लैक फंगस के एक सौ अठहत्तर मरीज भर्ती है। इसके अलावा राज्य में अब तक ब्लैक फंगस के नौ मरीजों की मौत हो चुकी है। अगली बड़ी खबर, बिहार में दो दशमलव दस फीसदी हुई कोरोना संक्रमण दर, पिछले 24 घंटे में मिले पच्चीस सौ अड़सठ नए संक्रमित, रिकवरी रेट बढ़ा। जी हाँ, बिहार में कोरोना वायरस के मामलों में लगातार कमी आ रही है। पिछले 24 घंटे में पच्चीस सौ अट्ठाईस नए कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान हुई है। एक दिन पूर्व 2603 नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई थी। पिछले 24 घंटे में 35 कम नए कोरोना सामने आए हैं। हालांकि कोरोना संक्रमण दर में जीरो दशमलव तेरह फीसदी की वृद्धि हो गई है। एक दिन पूर्व राज्य में कोरोना संक्रमण की दर एक दशमलव संतानवे फीसदी थी, जबकि आज यह बढ़कर दो दशमलव दस फीसदी हो गई है। साथ ही आपको बता दें कि पटना में सर्वाधिक तीन सौ उनहत्तर नए कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान की गई है। पटना सहित नौ जिलों में कोरोना के सौ से अधिक नए संक्रमित मरीज की पहचान की गई है। अररिया में एक सौ ग्यारह, बेगूसराय में एक सौ छत्तीस, गोपालगंज में एक सौ सत्तावन, किशनगंज में एक सौ अठारह, मुजफ्फरपुर में एक सौ अट्ठाईस, समस्तीपुर में एक सौ इक्कीस, सुपौल में एक सौ आठ और वैशाली में एक सौ सात नए कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान की गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार पहुंचा यास तूफान, बांका जमुई से एंट्री, पटना समेत चौंतीस जिलों में तेज बारिश शुरू। मौसम विभाग ने कहा यास कमजोर हुआ लेकिन अगले 48 घंटे तक असर रहेगा। जी हाँ, तूफान यास पश्चिम बंगाल और ओडिशा से होते हुए कल शाम बिहार पहुंच गया है। राज्य के बांका जमुई जिले से तूफान की एंट्री हुई है। कल दोपहर बाद चक्रवात के कारण मौसम में बड़ा असर हुआ है। पटना, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, सारण और सिवान समेत चौंतीस जिलों में मध्यम और तेज बारिश हो रही है। पटना स्थित मौसम विज्ञान केंद्र का कहना है कि बिहार पहुंचते पहुंचते यास कमजोर पड़ गया है, फिर भी अगले 48 घंटे तक इसका प्रभाव पूरे राज्य में बना रहेगा। आगे उन्होंने कहा कि दक्षिणी बिहार के रास्ते प्रवेश करने की वजह से उधर के जिलों में तेज बारिश होगी, लेकिन बाकी हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश होगी। साथ ही उन्होंने बताया कि यास का असर चार दिनों तक पूरी तरह रहेगा। इस दौरान 160 मिलीमीटर बारिश होने की संभावना है। यास के प्रभाव से 27 मई से तापमान में गिरावट होनी शुरू हो गई है, जो 1 जून तक जारी रहेगी। अगली बड़ी खबर, पप्पू यादव को मधेपुरा के निचली अदालत से नहीं मिली राहत, अब सेशन कोर्ट में जमानत के लिए होगी अपील। जी हाँ, बत्तीस साल पुराने मामले में जेल गए पूर्व सांसद पप्पू यादव को फिलहाल मधेपुरा के निचली अदालत से कोई राहत नहीं मिली है। पप्पू यादव की तरफ से कल मधेपुरा के एसडीएम की कोर्ट में जमानत अर्जी लगाई गई थी, लेकिन कोर्ट ने उन्हें राहत नहीं दी है। मधेपुरा के एसडीएम अनूप कुमार सिंह ने पप्पू यादव को सेशन कोर्ट में अपील करने को कहा है। आपको बता दें कि हाईकोर्ट की तरफ से बिहार में जिला स्तर पर कोर्ट की कार्रवाई शुरू करने का निर्देश दिया गया था। वर्चुअल मोड में केवल जरूरी मामलों के साथ साथ दिल से जुड़े मामलों की सुनवाई निचली अदालत में कल से शुरू हो गई है, जिसके बाद पप्पू यादव की तरफ से मधेपुरा के निचली अदालत में जमानत के लिए अर्जी लगाई गई थी।
अगली बड़ी खबर, बिहार में 18 प्लस को तीन दिन बाद भी सुविधा नहीं, केंद्र ने ऑन स्पॉट रजिस्ट्रेशन करके वैक्सीन लगाने को कहा, सेंटर को राज्य सरकार के आदेश का इंतजार। जी हाँ, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने देश के सभी राज्यों को आदेश जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि 18 प्लस के लिए ऑन स्पॉट रजिस्ट्रेशन की सुविधा दी जाए। आदेश के तीन दिन बाद भी बिहार में यह सिस्टम लागू नहीं हो पाया है। बिहार में 18 प्लस के लिए पहले रजिस्ट्रेशन और स्लॉट बुकिंग बड़ी चुनौती है, जिसके बाद वैक्सीन की उपलब्धता आफत बन रही है। केंद्र के आदेश के बाद भी अभी तक बिहार सरकार ने इस संबंध में कोई आदेश जारी नहीं किया है, इस कारण से समस्या आ रही है। दूसरी तरफ स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे का बयान, राज्य में वैक्सीन की कोई कमी नहीं, एक करोड़ से ज्यादा लोगों को लग चुका है टीका, अभी भी चार लाख सतहत्तर हजार चार सौ पचास डोज भंडार में। जी हां, लगातार ये बातें सामने आ रही है कि कोरोना के टीके की कमी हो गई है, कई सेंटर पर टीका नहीं दिया जा रहा है, लेकिन बिहार के स्वास्थ्य विभाग के पास कोविड वैक्सीन की अभी भी चार लाख सतहत्तर हजार चार सौ पचास डोज भंडार में बची हुई है। इसकी जानकारी खुद स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने दी है। उन्होंने बताया कि एक करोड़ से ज्यादा लोगों को वैक्सीन दिया जा चुका है, अभी राज्य के भंडार में चार लाख सतहत्तर हजार चार सौ पचास डोज बची हुई है। मंगल पांडे ने बताया कि अब तक स्वास्थ्य विभाग को केंद्र और राज्य सरकार द्वारा एक करोड़ आठ लाख चौवन हजार नब्बे डोज वैक्सीन प्राप्त हुए हैं। इनमें से एक करोड़ तीन लाख छिहत्तर हजार तीन सौ चालीस खर्च हो चुके हैं। आगे भी वैक्सीन मंगाई जा रही है, वैक्सीन की कोई कमी नहीं होगी। अगली बड़ी खबर, पटना एम्स में 2 से 18 साल के बच्चों पर आज से शुरू होगा वैक्सीन ट्रायल। जी हाँ, एम्स पटना में बच्चों पर वैक्सीन का ट्रायल शुक्रवार से शुरू होगा। इस ट्रायल में 2 साल से 18 साल तक के बच्चे भाग ले सकते हैं। यहाँ बच्चों को कोवैक्सीन का डोज लगेगा, दूसरा डोज पहले के 4 सप्ताह बाद लगेगा। कोरोना संक्रमित हो चुके तथा एंटीबॉडी विकसित हो चुके बच्चों को यह डोज नहीं लगेगा। साथ ही आपको बता दें कि इसके लिए ट्रायल में आने वाले सभी बच्चों का आरटीपीसीआर और एंटीबॉडी भी जाँच की जाएगी। बताया कि ट्रायल में शामिल बच्चों को सात सौ रुपये प्रोत्साहन राशि व प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा। साथ ही उन्होंने बताया कि शुक्रवार को पूरे देश में बच्चों पर वैक्सीन का ट्रायल शुरू हो रहा है। देश में 525 बच्चों पर इस ट्रायल होगा। इसमें पटना एम्स में 80 बच्चों पर ट्रायल होगा। ट्रायल में भाग लेने के इच्छुक लोग mobile number nine four seven one four zero double eight three two पर कॉल कर सकते हैं। अगली बड़ी खबर, गरीबों के लिए बनेंगे ग्यारह लाख पचास हजार आवास। जी हाँ, प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के तहत राज्य को साढ़े ग्यारह लाख से अधिक इकाइयां आवंटित की गई है। इससे गांव के गरीबों का मकान बनेगा। एक आवास इकाई के लिए एक लाख बीस हजार से एक लाख तीस हजार रुपये तक दिए जाते हैं। यह किसी एक वित्तीय वर्ष में राज्य को मिले आवास आवंटन का रिकॉर्ड है। ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार ने यह जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि इस योजना के तहत आवास निर्माण पर साठ फीसदी खर्च केंद्र सरकार करती है, बाकी राशि राज्य सरकार देती है। इसके अलावा उन्होंने बताया कि भूमिहीन परिवारों का आवास जमीन की अनुपलब्धता के कारण नहीं बन पा रहा था। राज्य में ऐसे परिवारों की संख्या पैंतीस हजार से अधिक है, जिनके नाम पर आवास तो स्वीकृत है, लेकिन जमीन के चलते निर्माण नहीं हो रहा था। ऐसे परिवारों को मुख्यमंत्री वास्य क्रय स्थल योजना के तहत जमीन खरीद के लिए एक मुश्त साठ हजार रुपये दिए जा रहे हैं। और अंत की बड़ी खबर, ग्रामीण डाक सेवकों की भर्ती की 1940 पदों के लिए आवेदन की तिथि बढ़ी, अभ्यर्थी अब 29 मई तक कर सकते हैं आवेदन। जी हां, यदि अब तक आपने ग्रामीण डाक सेवक के लिए आवेदन नहीं किया है तो अब कर सकते हैं, क्योंकि भारतीय डाक ने बिहार सर्किल में 1940 ग्रामीण डाक सेवकों की भर्ती की आवेदन की आखिरी तारीख बढ़ा दी है। इसके लिए अब अभ्यर्थी 29 मई तक आवेदन कर सकते हैं। पहले आवेदन की तिथि 26 मई थी। आवेदन भरने की तिथि वैसे अभ्यर्थियों के लिए बढ़ाई गई थी जिन्होंने पहले रजिस्ट्रेशन करने के साथ फीस का भुगतान कर दिया था, लेकिन फाइनल एप्लीकेशन जमा नहीं किया है। इससे संबंधित जानकारी एक दिन पहले डाक विभाग ने जीडीएस भर्ती पोर्टल पर दी है। जानकारी लेने के लिए आप उनके ऑफिशियल वेबसाइट www.appost.in पर जाकर ऑनलाइन जानकारी ले सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि केंद्र सरकार द्वारा जारी किए गए निर्देश के अनुसार क्या सभी राज्यों को 30 जून तक लॉकडाउन बढ़ाना चाहिए या नहीं? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।